सर्दी का सीजन आधा बीत जाने के बाद भी ठंड का सितम जारी है। दिन प्रतिदिन ठंड बढ़ती ही जा रही है। अगर यहाँ आप बात करें कि आने वाले समय में ठंड से राहत मिलेगी या नहीं, तो अभी फिलहाल इसका जवाब ना ही है। आपको बता दें कि मौसम वैज्ञानिकों ने अभी 45 दिन और ठंड बढ़ने की संभावना जताई है। वैज्ञानिकों का मानना है कि उत्तरी हवा ने प्रदेश में ठंड बढ़ाई है और 19 जनवरी तक इससे राहत के कोई आसार नहीं है। यहाँ बता दें कि छत्तीसगढ़ के जशपुर में तो पारा लुढ़कने के बाद बर्फ जम गई है। पंजाब में तीन दिन का शीतलहर का अलर्ट जारी कर दिया गया है। यहाँ कई शहरों में दृश्यता 10 मीटर तक हो गई है। मौसम विभाग के मुताबिक अभी 45 दिन की ठंड बाकी है। अगर यहाँ यह भी कहा जाए कि ठंड ने छत्तीसगढ़ में वापसी की है तो गलत ना होगा। सुबह के समय जंगल पहाड़ों में ओस जमने लगी है। जशपुर, मैनपाट, बिलासपुर के वन क्षेत्र और चिल्फी घाटी में रात का तापमान कम हुआ है, जिसके चलते सुबह पेड़ पौधों से लेकर घास के मैदानों में ओस जम रही है, यानी ठंड का असर दिखा। शीतलहर की चपेट में राज्य का बड़ा हिस्सा है। दिन में धूप निकलने से चंडीगढ़ में मैक्सिमम टेम्परेचर तो बढ़ रहा है, लेकिन शीतलहर और कोहरे की वजह से रातें और ठंडी हो रही है। अगले कुछ दिन कोहरा छाया रहेगा। तापमान में भी गिरावट का अनुमान है। पंजाब में भी अभी ठंड से राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। लगभग सभी जिलों में मैक्सिमम टेम्परेचर सामान्य के मुकाबले 4 डिग्री से 6 डिग्री तक लुढ़का है। पंजाब में भटिंडा 3.8 डिग्री के साथ सबसे ठंडा रहा। यहाँ ये भी बता दें कि जालंधर, लुधियाना, गुरदासपुर और अमृतसर समेत कई जिलों में देर रात से ही घना कोहरा छाना शुरू हो गया था और विजिबिलिटी करीब 10 मीटर रह गई थी। वहीं जयपुर सहित पूरे राजस्थान में दिन भर ठिठुरन भरी सर्दी रही। दोपहर में थोड़ी देर के लिए निकली धूप भी आम जन को ठंड से राहत दिलाने में नाकाम रही। शाम को शीतलहर चलने के साथ ही ठंड का प्रभाव और बढ़ गया है। मौसम वैज्ञानिकों का अनुमान है कि अगले दो दिनों तक ऐसा ही मौसम रहेगा। राजस्थान के श्रीगंगानगर का मैक्सिमम टेम्परेचर 15 डिग्री और मिनिमम टेम्परेचर 6.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम वैज्ञानिकों का अनुमान है कि यहाँ 26 जनवरी से बरसात होगी। इसके बाद कड़ाके की ठंड का एक दौर और आएगा। वहीं राजधानी भोपाल में दिन में ठंडक से राहत है। दिन के तापमान में दूसरे दिन भी बढ़ोतरी हुई है। मौसम विभाग ने राजस्थान के आठ शहरों में शीतलहर का येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं नागौर के परबतसर में ओस की बूंदों से कार के कांच व छत पर व फसलों की पत्तियों पर बर्फ जमी नजर आई। लोगों को तेज सर्दी का भी अनुभव हुआ। यहाँ तापमान सुबह पांच डिग्री था। वहीं दिन चढ़ने के साथ पौने आठ बजे सात डिग्री तापमान में कड़ाके की सर्दी का अनुभव हुआ।
वैसे तो इस सर्दी को फसलों के लिए फायदेमंद माना जा रहा है, परंतु तेज हवा चल जाए तो फसलों में पाला पड़ने का डर किसानों को सता रहा है। इसके साथ ही राजस्थान के सीकर, चूरू, झुंझुनू, अलवर में आगामी दिनों में पारा दो डिग्री तक गिर सकता है। बीकानेर, जयपुर संभाग में पारा चार डिग्री तक पहुंचने की संभावना जताई गई है। अब आपको यह भी जानना चाहिए कि कहां पर येलो अलर्ट जारी है। अलवर, भरतपुर, झुंझुनू, सीकर, बीकानेर, चूरू, हनुमानगढ़ और श्रीगंगानगर में 15 तारीख तक शीतलहर का येलो अलर्ट जारी किया गया है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.